राधे राधे मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी। मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के जो Y नाम वाले जातक हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करने वाले हैं कि 2023 में Y नाम वालों के जीवन में क्या-क्या होने वाला है, इनको क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा या इनके जीवन में क्या-क्या बदलाव होगा। और भी बहुत बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले वर्ष का एक अनोखा टोटका है, तो आप वो भी सुने और आजमाएं, तो आपका जो आने वाला वर्ष है वो बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं आपके कैरियर के बारे में। तो कैरियर के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। आने वाले वर्ष में भगवान शनिदेव जो हैं वो आपके कैरियर के क्षेत्र में आपसे मेहनत, परिश्रम और काम बहुत ज़्यादा करवाने वाले हैं। ये आने वाले वर्ष में आपको सफलता आसानी से बिल्कुल भी नहीं देंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो आपके नौकरी के क्षेत्र में आपको काम बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। जो काम आपका होता होगा वो तो करना ही होगा, उसके अलावा एक्स्ट्रा काम भी आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। आने वाले वर्ष में अगर आप सफल होना चाहते हैं तो आपको मेहनत करने से, परिश्रम करने से पीछे नहीं हटना चाहिए, क्योंकि अगर आप मेहनत से पीछे भाग जाते हैं तो आपका जो आने वाला वक्त है वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। वर्ष के मध्य में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपको परेशानी का सामना, तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा, क्योंकि वर्ष के मध्य में आपके नौकरी के क्षेत्र में परेशानियों का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। आने वाले वर्ष में आपके कैरियर के क्षेत्र में आपको उतार चढ़ाव का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले वर्ष में अगर आपके शिक्षा की बात की जाए तो शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। आने वाले वर्ष में अगर आप सही तरीके से पढ़ाई लिखाई करते हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में आपकी उन्नति, आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी। मित्रों, वर्ष के शुरुआत में अगर आप सही तरीके से पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई में एकाग्रता के साथ लगे रहते हैं तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। वर्ष के शुरुआत में पढ़ाई के प्रति आपका जो एकाग्रता है वो भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मजबूत रहेगा। लेकिन मई के महीने से लेकर सितंबर के महीने के बीच में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। इन चार पाँच महीनों में आपकी जो एकाग्रता है वो कहीं ना कहीं भंग हो जाएगी और मति भ्रम हो जाएगा आपका, यानी पढ़ाई लिखाई करने से आपकी जो मति है वो कहीं ना कहीं हट जाएगी। व्यर्थ के काम में अपने समय को आप बर्बाद करने वाले हैं और इस कारण से आने वाले वर्ष में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा।
मित्रों, आने वाले वर्ष में अगर आपके प्रेम संबंध की बात की जाए तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी आपका समय ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। साल के शुरुआत में आप दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा अनुकूल होगा, क्योंकि वर्ष के शुरुआत में गुरु बृहस्पति आपके कुंडली के पंचम भाव में रहेंगे और गुरु बृहस्पति के पंचम भाव में रहने से साल के शुरुआत में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन उसके बाद का जो समय है वो आपके पक्ष में बिल्कुल भी नहीं रहेगा। वर्ष के मध्य में छोटी मोटी बातों पर आप दोनों के बीच में मनमुटाव होगा, तनाव होगा और संबंध कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा। स्थिति ऐसी बन जाएगी कि संबंध कहीं ख़त्म ना हो जाए। ऐसे स्थिति से भी आने वाले वर्ष में आपको गुजरना पड़ेगा। मित्रों, इसके बाद हम लोग बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपको आने वाले वर्ष में बहुत ज़्यादा सावधान होना होगा, क्योंकि साल के शुरुआत में शनि देवता आपके कुंडली के तीसरे भाव में रहेंगे और इस कारण से आपके माता-पिता का स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा खराब होगा और 2023 में माता-पिता के स्वास्थ्य के कारण आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले वर्ष में अपने परिवार वालों को आप ज़्यादा समय नहीं दे पाएंगे, परंतु आपके भाई बहन का सपोर्ट आने वाले वर्ष में आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और आपके भाई बहन के सपोर्ट से कहीं ना कहीं आप अपने जीवन में बहुत ज़्यादा सफल होने वाले हैं। तो यही था आपके आने वाले वर्ष का राशिफल। और अब जानते हैं आपके उपाय के बारे में। मित्रों, उपाय बहुत ज़्यादा सामान्य है। आपको आने वाले वर्ष में प्रत्येक दिन हनुमान चालीसा का पाठ करना है और अपने पूजा पाठ से, अपने आस्था से आपको हनुमान जी को खुश करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हनुमान आपको कमेंट कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।